राम राम। आड़ू की गुठली में, आड़ू की गुठली में सुरमा भर के, उसमें थोड़ा सा छेद करके उसमें सुरमा भर के उसे खेती वाली जमीन में दबाना या घास वाली जमीन में दबाना, ये उपाय बहुत महत्वपूर्ण है शुक्र और चंद्र की खराबी के लिए। आइए समझते हैं किसको करना चाहिए ये उपाय और कब करना चाहिए। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें। देखिए, शुक्र जो कि भोग विलास, अच्छा वाहन, अच्छा पहनावा, अच्छा खान पान, सुख सुविधाओं के साथ जाना जाता है। चंद्रमा लिक्विड मनी, घर की सुख शांति के साथ जाना जाता है। जब ये दोनों ग्रह खराब हो जाते हैं तब ये उपाय करवाया जाता है। जब भी शुक्र खाना नंबर चार में आता है, यानी कि फोर्थ हाउस जो कि चंद्रमा से संबंधित है, उस समय ये शुक्र चंद्रमा के घर में आने के कारण सास बहू का झगड़ा कई बार शुरू हो जाता है, तू तू मैं मैं, जिसके कारण घर का वातावरण, घर की सुख शांति और घर में जो तरक्की होनी चाहिए थी, लक्ष्मी आनी चाहिए थी, वो नहीं आ पाती। तो इस परिस्थिति में जब चंद्र और शुक्र दोनों डैमेज हो जाए, खराब हो जाए, यानी कि घर में ना धन दौलत आ रही है, ना ही गाड़ी आ रही है, ना ही बंगला है, ना ही जीवन साथी का ढंग से सुख मिल रहा है, और यहां तक कि संतान पैदा करने की शक्ति भी खराब हो रही है, चाहे औरत की चाहे मर्द की। और यहां पर अगला स्टेप, घर की सुख शांति खराब है, सास बहू का हर समय तू तू मैं मैं लगता है, आप जैसे ही घर में आते हैं तो झगड़े सुलझाते हैं। तो ऐसी स्थिति में शुक्र और चंद्र दोनों डैमेज है, दोनों खराब है। इस समय फिर ये उपाय करवाया जाता है। उस समय जब किसी व्यक्ति का kundli में शुक्र खाना नंबर चार में हो, अदरवाइज कोई ये उपाय नहीं करेगा। जिसकी kundli में भी शुक्र खाना नंबर चार में है उसे ही आड़ू की गुठली में सुरमा भर के ये उपाय करना है। ये उपाय करने से शुक्र अच्छे हो जाते हैं। शुक्रवार के दिन ये उपाय करना है, शाम के समय ये उपाय करना है चार बजे के बाद और सूर्य अस्त होने से पहले। चौथे घर का उपाय है तो चार शुक्रवार ये उपाय करें। ऐसा करने से शुक्र अच्छे और शुभ फल देते हैं। उपाय करके देखें lalkitab के मतानुसार और माता रानी की कृपा से आपको लाभ होगा। जय माता दी।